तो वो कह रहे थे उनको देवदूद दिखाई पड़े और वहाँ एक सुरंग जा रही है अगर आपके पास एक खास मात्रा में महारत हासिल है तो आप बड़े आराम से कूच सकते हैं और वापस आ सकते हैं आप इस शरीर को थोड़ा बहुत आगे पीछे कर सकते हैं अगर आप चाहें तो आप बहुत धेर सारी चीजों को महसूस कर सकते हैं बिल्कुल यहीं जब हम कहते हैं मृत्यू तो एक लेवल पर मृत्यू की परिभाशा ये है कि आपने शरीर खो दिया है यही तो मृत्यू का मतलब है तो मेरा मतलब आईए दूसरे क्षित्रों में नहीं जाते हैं इससे आप बड़े चक्कर में पढ़ जाएंगे अब मृत्यू के निकट के अनुभाव की बात है तो देखे जिस चीज को ध्यान कहा जाता है तो अगर आप शूनि ध्यान में बैट कर जम जाएं तो यह मृत्यू के निकट नहीं है असल में मृत्यू ही है लेकिन सचेतन वृत्तिव है आप देखे अगर आपके पास मान लिजे कि आप साइकल चला रहे हैं आप एक नए नए साइकल सवार हैं जिसके पास थोड़ा ही संतुलन है तो आप इस तरह से जाएंगे कोई दूसरा बच्चा है जो सवारी कर रहा है वो अपने हाथों को खाली छोड़ कर सीटी बजाएगा और यहां देखेगा, वहां देखेगा, सवारी करेगा और तरह की चीज़ें करेगा हैंडल पर खड़ा होगा और घूमेगा कूदेगा, सब करेगा क्यों? ये एक तरह की महारत है एक खास संतलन और महारत है तब आप साइकल से कूट सकते हैं और फिर से वापस आ सकते हैं ये सब कुछ कर सकते हैं इसी तरह आपने शरीर के साथ भी अगर आपके पास एक खास मातरा में कुशलता है तो आप आसानी से कूट सकते हैं वापस आ सकते हैं, अब ये गल्ती किसी दवा की वज़े से हो रही है, या कई लोगों के साथ 60-70 के दशक के दौरान, जब LSD का समय था, बहुत सारे लोग थे, जो इसके बारे में बात कर रहे थे, सर आपकी बारी है, वो आपका समय था, कह तो सकते हैं, तो बहुत सारे लोग थे, जो इस बारे में बात कर रहे थे, और ये वाकई में उनके साथ हुआ था, ये वास्ता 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 में उनके साथ हुआ था, ले उन्हें वास्ता में उन चीजों का अनुभव किया था, जिससे उनका जीवन कई माइनों में बदल गया था, एक अजीब तरीके से, लेकिन अचानक उनके बारे में सब कुछ बदल गया, सिर्फ इसलिए कि कहीं न कहीं उन्हें आभास हो गया था कि शरीर को थोड़ा आगे प कुछ बढ़ा नहीं है, लेकिन कुछ लोगों ने मुझे बताया है, कुछ लोग प्रिये किताबे हैं, जिनमें उनका कहना है, उनको देवदूद दिखे हैं, और वहाँ एक सुरंग जा रही है, देखिए एक बात है जो आपको समझनी चाहिए, जब कोई सर्जरी करवाने जा रहा होता है, तो डॉक्टर्स आश्वस्थ हो सकते हैं, मरीज को हमेशा डर लगता है कहीं वो मर न जाये, हलो, डॉक्टर आश्वस्थ हो सकते हैं, उनको केस पता है, उनने पता है वो क्या कर रहे हैं, 99 प्रतिशत वो आश्वस्थ होते हैं कि वो क्या कर रहे हैं, लेक किसी के सिर पर बंदूक रख दें और बस चला दें और निशाना चूक जाएं, या बंदूक खाली हो, तो वो लगभग मर जाते हैं। मृत्यू का करीब का अनभा होता है। वो कुछ समय के लिए घुम हो जाते हैं और फिर वो वापस आ जाते हैं। असल में वो सोचते हैं कि वो चले गए थे और वापस आ गए। और उन्होंने सीन को उपर से भी देख लिया था क्योंकि ऐसा हॉलिवूड की वज़े से होता है। तो मानव मन अनभावों के अनेक आयामों को बनाने में सक्षम है। इसको मृत्यू के रूप में नहीं समझ लिया जाना चाहिए। ये जीवन है। सबसे पहली बात, खेर, मैं मृत्यू पर एक किताब लेकर आ रहा हूँ, अंदर की बात। मैं इसको साड़े छे साल से लिख रहा हूँ, ये अभी तक पूरा नहीं हुआ है। अमीद है अगले साल या उसके बात में इसे लेकर आऊंगा। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ, क्योंकि वास्तों में मृत्यू जैसी कोई चीज नहीं है। ये के वल जीवन, जीवन और जीवन है। इसका एक आयाम से दूसरे आयाम में, दूसरे आयाम से अगले आयाम में जाना है। तो अगर मैं एक आयाम को खो दूँ, तो ऐसा लगता है कि वो मर गया है। अभी ये एक medical fact है कि उनका कहना है कि लगभग 15 दिन में आप अपने मौझूदा शरीर का 7 किलो वजन खो देते हैं और कुछ नया उसकी जगा ले चुका होता है। हर 15 दिन में आपका वजन चाहे जो भी हो, आपको बस ये हिसाब लगाना है कि आप कितने पखवाले में पूरी तरह से जा चुके हैं। आपके शरीर में जो कुछ भी है वो लगातार खो रहा है और कुछ नहीं आ रहा है। लेकिन आप उसे मृत्य के रूप में अनुभाव नहीं करते हैं। हर भोजन में, हर रोज, आप जो अपना पेट खाली करते हैं, आपके लिए ये मृत्य के करीब का अनुभाव होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता। लेकिन ये आपके साथ होता है क्योंकि आपके अनुभाव में कुछ अलगाव हो रहा है। विशेश करके अनेस्थेटिक प्रभाव के कारण ऐसे अपनी विभिनक शमताओं से अलग होना, जिनके आप आमतोर पर आदी होते हैं। अचानक आपको ऐसा लगता है कि आप मर चुके हैं, कोई नहीं मराएं। ये बस ये पूरी तरह से ये गलत समझ है। हाँ, आपके जीवन का हर पल अगर आपे चुक हैं, यदि आप स्थितियों और अपने जीवन के विचारों और भावनाओं में नहीं उलजे हैं, तो बहुत-बहुत सी चीजें हैं जो आप यहीं अनुभव कर सकते हैं। आप यहीं यहां बैठे बैठे अपने जीवन को वहां से देख सकते हैं, ठीक है? यह मृत्यू के निकट कानुभव नहीं है, यह जीवन है। लेकिन क्योंकि जैसा कि मैंने कहा, दुर्भागे से बहुत सारे लोगों के लिए एक शमताओं की कमी होना अच्छी तरह से काम करत है, यह अच्छी बात नहीं है, ऐसा हुआ। एक आदमी अपने एक घनिष्ट मित्र से 25 साल के अंतराल के बाद मिला, जिसे वो अच्छे तरीके से जानता था जब वो उनिवर्सिटी में साथ में थे, तो उसने उसे रात के खाने के लिए घर परामंतरित किया, और एक भार मेरी स्वीटी पाई, मेरी बू-बू-बू, मेरी कु-कु-कु, मेरी बुल-बुल और जो भी होता है, आप तमिल हैं, इसलिए मेरी थंगम, मेरी चु-चु और वो सारी चीज़ हैं, तो खाना होने के बाद, दोस्त निकलने को था, और वो बोला, तुम कमाल के जिन्दगी मेरी पत्नी के साथ मेरी शादी को 15 साल हो गए हैं, हम एक दूसरे की शकल भी नहीं देख सकते, जिस तरह से तुम अपनी पत्नी पर जैसे प्यार बरसा रहे हो, वो वो बुला, तुम क्या बात कर रहे हो, उसने का तुमने उसे बुल-बुल कहा, तुमने ठंगम बुलाया, तुमने उसे वो कहा, उसने का रे यार मैं उसका नाम साथ साल पहले ही भूल चुका हूँ, क्षमताओं का नुकसान दुरभाग्य से बहुत सारे लोगों के लिए बहुत अच्छा काम करता है, क्योंकि वो अपनी क्षमताओं से पीड़त हो रहे हैं, लाखों वर्षों के विकास के बाद जो सबसे बड़ी क्षमताओं हमारे पास आई हैं, दुरभाग्य से हम उनसे पीड़े थें, क्योंकि हमने यूजर मैनुवल को नहीं पढ़ा है।